नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। अब जान लो, नए साल 2023 में कब कब लगेंगे सूर्य और चंद्र ग्रहण। दोस्तों, नया साल 2023 आने वाला है। वक्त कितनी तेज़ी से बढ़ता है, ज़िंदगी में इसी रफ्तार से आपको भी आगे बढ़ना होगा। बहरहाल, हम बात करेंगे कि नए साल 2023 में कब कब सूर्य और कब कब चंद्र ग्रहण लगेंगे, इसकी तारीख हम आपको फटाफट बता देता हूँ। दोस्तों, न्यू ईयर साल 2023 में पहला ग्रहण कब लगेगा, पहला ग्रहण कौन सा लगेगा, चंद्र ग्रहण लगेगा या सूर्य ग्रहण लगेगा, और इसके अलावा 2023 में कब कब और सूर्य और कब कब चंद्र ग्रहण लगेंगे, उनकी तारीखें भी आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले बात करें चंद्र ग्रहण की, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, और यदि पहली बार देख रहे हैं देख रहे हैं चैनल को तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले चंद्र ग्रहण की बात करें तो अगले साल पहला चंद्र ग्रहण दिखाई देगा 5 मई 2023 को। हालांकि ये नए साल 2023 का पहला ग्रहण नहीं होगा, क्योंकि इससे पहला एक सूर्य ग्रहण भी लगेगा अप्रैल के महीने में। तो साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा 2023 में, वो लगेगा 20 अप्रैल 2023 गुरुवार के दिन। हालांकि ये सूर्य ग्रहण भारत में पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देगा और इसीलिए इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। ज्योतिष के हिसाब से बात करें तो ये सूर्य ग्रहण मतलब नए साल का पहला सूर्य ग्रहण होगा और मेष राशि में लगेगा और सूर्य ग्रहण का प्रभाव मेष, कर्क, तुला राशियों पर देखने को मिलेगा। हिंदी पंचांग के मुताबिक साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल 2023 को सुबह सात बजकर चार मिनट से शुरू होगा, जो दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। तो ये थी पहले सूर्य ग्रहण की जानकारी। जनवरी, फरवरी, मार्च के महीने में कोई भी ग्रहण नहीं लगेगा। फिर अप्रैल के बाद मई के महीने में चंद्र ग्रहण लगेगा। 5 मई 2023 के दिन चंद्र ग्रहण लगेगा। यह यहाँ पर भी ऐसा संयोग देखने को मिलेगा जब 15 दिन के अंदर ही वापस सूर्य ग्रहण के बाद चंद्र ग्रहण लगेगा, और इसीलिए इस तरह से दो ग्रहण 15 दिन के नज़दीक लगेंगे। इन ग्रहण का बुरा प्रभाव भी देखने को मिलेगा।
दोस्तों, जब दो ग्रहण पास में होते हैं तो दुनिया में कई तरह की दुर्घटनाएँ होती हैं, उथल पुथल होती है, खलबली मचती है। अब बात करते हैं अगले ग्रहण के बारे में तो साल 2023 में अगला सूर्य ग्रहण लगेगा 14 अक्टूबर को और अगला चंद्र ग्रहण भी लगेगा 29 अक्टूबर को, यानी कि सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर को और 29 अक्टूबर को चंद्र ग्रहण लगेगा ठीक 15 दिन बाद 2023 में। तो साल 2023 में ये चार ग्रहण रहेंगे। टोटल एक तो नहीं, यानी कि एक तो 5 मई, 20 अप्रैल, 14 अक्टूबर, 29 अक्टूबर को चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण रहेंगे, यानी कि दो चंद्र ग्रहण दो सूर्य ग्रहण रहेंगे। ज़्यादातर ग्रहण आंशिक रूप से रहेंगे, इसलिए इनका सूतक काल नहीं लगेगा। ग्रहण के बाद घर की शुद्धिकरण ज़रूर कर लें, दीपक वगैरह जला दें, पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें और यथा योग संभव हो तो दान ज़रूर करें। गरीब निर्धन को, गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतने की ज़रूरत रहती है। चाकू, सुई, कैंची, धारदार वाली वस्तुएँ ग्रहण के समय ना छुएँ और खाने पीने की चीज़ों में भी परहेज करें और यथा योग संभव दान ज़रूर करें। तो ये थी ग्रहण के बारे में 2023 की संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।